Good morning everyone. In today's video we are going to discuss some climatology MCQs based on our topic precipitation. Under precipitation हम लोग कुछ important sub topics like collision coalescence process, Bergeron process, solute effect, curvature effect, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो आप पूरी वीडियो देखिएगा। और एक और रिक्वेस्ट है मेरी आप लोगों से, जिन्होंने भी प्रेसिपिटेशन टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया है, कर लिया है, तो वो इस वीडियो को एक टेस्ट की तरह हैंडल करें। इसमें लगभग लगभग टेन एम सी क्यूज़ हैं, तो आप क्वेश्चन को मेरे डिस्कस करने से पहले खुद ही उनका आंसर गेस करें और लास्ट तक देखें कि कितने आप टेन आउट ऑफ टेन कितने सही आपसे हो गए हैं, और वो जो भी आपका स्कोर हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one, typical rain drop is around dash greater in diameter than a cloud droplet. Options are ten times, hundred times, thousand times and two times. तीन चीज़ें होती हैं हमारे पास, एक होती है क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लियाई, या फिर इसी को हम लोग कंडेंसेशन न्यूक्लियाई भी बोल लेते हैं। फिर होती है हमारे पास क्लाउड ड्रॉपलेट, फिर होती है हमारे पास रेन ड्रॉपलेट। जो कंडेंसेशन न्यूक्लियाई होती है उसका ऑन एन एवरेज जो डायमीटर होता है वो होता है पॉइंट टू माइक्रोमीटर, और जो क्लाउड ड्रॉपलेट है उसका होता है ट्वेंटी माइक्रोमीटर, एंड जो हमारी रेन ड्रॉपलेट होती है उसका होता है टू थाउजेंड माइक्रोमीटर। इस क्वेश्चन में हम लोगों से उसने क्लाउड ड्रॉपलेट और रेन ड्रॉपलेट के बीच के साइज़ के बीच में रिलेशनशिप पूछा, तो इसके हिसाब से जो रेन ड्रॉपलेट है वो हमारी कंडेंसेशन न्यूक्लियाई की हंड्रेड टाइम्स है। इसमें अगर हम लोग हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दें तो ये टू थाउजेंड हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, hundred times. Question number two, dash effect is known for decreasing surrounding vapor pressure because of impurity added in lattice structure of drop. Options are curvature effect, solute effect, Bergeron effect और none of these. सबसे पहले समझते हैं कि अभी हमारे पास इमेजिन करते हैं कि दो ड्रॉप्स हैं, एक में इम्प्योरिटी जो है वो एडेड है इस वाले में। इम्प्योरिटी का मतलब क्या है, जैसे कि कोई सॉल्ट पार्टिकल हो गया, ये हमारी इम्प्योरिटी की कैटेगरी में आते हैं, तो इसमें इम्प्योरिटी ऐड है, इसमें इम्प्योरिटी एडेड नहीं है। जिसमें भी इम्प्योरिटी ऐड हो जाती है किसी भी ड्रॉपलेट में, उसका जो सराउंडिंग वेपर प्रेशर होता है वो तुरंत डिक्रीज़ कर जाता है। इस इफेक्ट को बोलते हैं हम लोग सॉल्यूट इफेक्ट। और कर्वेचर इफेक्ट क्या होता है? हम्म, कर्वेचर इफेक्ट में क्या होता है कि एक सपोज़ अभी हमारे पास एक ज़्यादा कर्व्ड ड्रॉपलेट है और एक जो है वो थोड़ी सी लेस कर्व्ड है, थोड़ी सी इरेगुलर है। तो कर्वेचर इफेक्ट ये कहता है कि जो ड्रॉपलेट जितना ज़्यादा कर्व्ड फॉर्म में होगी उसकी वेपर स्टेट में चेंज होने की कंडीशन जो होती है, वेपर स्टेट में चेंज होने की जो कैपेसिटी है वो उतनी ज़्यादा हो जाती है।
इसीलिए बोलते हैं कि उस कर्व्ड वाटर ड्रॉपलेट की वेपर प्रेशर उतना ही ज़्यादा होता है और इसे बोलते हैं कर्वेचर इफेक्ट। Bergeron इफेक्ट क्या होता है? Bergeron प्रोसेस हम लोग आगे कुछ नेक्स्ट mcqs में डिस्कस कर लेंगे। और वेपर प्रेशर क्या होता है, हमें लगता है कि आप लोगों ने इलेवेंथ ट्वेल्थ में की केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा वेपर प्रेशर क्या होता है, what do you mean by vapour pressure. Question number three, speed of the falling drop increases until. पूछ रहे हैं कि गिरती हुई ड्रॉप की इन स्पीड कब तक इंक्रीज होती रहती है। Options are air resistance is greater than the pull of gravity, air resistance is smaller than the pull of gravity, air resistance is equal to the pull of gravity and it touches the ground until it touches the ground. यहाँ जैसे कि हम लोगों को यहाँ पे दो चीज़ें को देखने को मिल रही है, एक एयर रेजिस्टेंस है और दूसरा पुल ऑफ ग्रेविटी है। तो दुनिया में कोई भी चीज़ अगर मूव कर रही है तो उसके अपोजिट एक फोर्स एक्ट करता है। जैसे अगर कोई सरफेस पे कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रही है, उसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, तो उसके अपोजिशन में एक फ्रिक्शन फोर्स एक्ट करता है। ऐसे ही अगर इलेक्ट्रिक करंट इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस उसके अपोजिट डायरेक्शन में ज़रूर एक्ट करता है। सेम इसी तरीके से अगर हमारी कोई ड्रॉपलेट जो है वो नीचे के साइड आ रही है, ऊपर से नीचे के साइड आ रही है, तो यहाँ पे कुछ एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं, एयर पार्टिकल्स होते हैं, वो इसके मोशन को अपोज करते हैं और एयर रेजिस्टेंस लगाते हैं इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में। और ये जो ड्रॉप ऊपर से नीचे आ रही है, इसको कौन खींच रहा है? ये ग्रेविटी की वजह से नीचे आ रही है, मतलब ग्रेविटी जो है वो नीचे की तरफ एक्ट करती है और ऊपर के डायरेक्शन में एयर रेजिस्टेंस पे एक्ट करता है। तो इसकी वेलोसिटी तब तक इंक्रीज़ होती रहती है जब तक ये हमारी एयर रेजिस्टेंस ग्रेविटी के इक्वल नहीं हो जाती। जैसे ही एयर रेजिस्टेंस ग्रेविटी के इक्वल होती है, वैसे ही इस ड्रॉपलेट की स्पीड जो होती है वो हो जाती है कांस्टेंट, और उस टाइम उस स्पीड को हम लोग बोलते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। फिजिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा ये ऑलरेडी, तो इसको बोल देते हैं हम लोग तुरंत टर्मिनल वेलोसिटी। तो इसके हिसाब से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, speed of falling drop increases until air resistance is equal to the pull of gravity. Question number four, large drop fall faster than smaller drop because of large surface area to volume ratio, small surface area to volume ratio, equal surface area to volume ratio और none of the above. Suppose एक हमारे पास बड़ी ड्रॉप है, एक हमारे पास छोटी ड्रॉप है। तो जो हमारी लार्जर ड्रॉप होती है उसका surface area to volume ratio जो होता है वो हमेशा कम होता है in comparison to small droplet. Small droplet का जो भी surface area to volume ratio होता है वो ज़्यादा होता है। और हम लोग फिजिक्स में पढ़े हैं और ये जानते हैं जिसका भी सरफेस एरिया वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में कम होगा उसमें फ्रिक्शन कम एक्ट करेगा। जब फ्रिक्शन कम एक्ट करेगा तो उसकी ऑब्वियस सी चीज़ है, उसकी जो वेलोसिटी होगी वो ज़्यादा होगी इस छोटे वाले के कंपैरिजन में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Because of smaller surface area to volume ratio.
Question number five, if cloud droplet is not in equilibrium with its surrounding, the size of droplet will. Options are same size, increase, decrease and both B and C. तो इसमें सपोज़ अभी हमारे पास एक ये क्लाउड ड्रॉपलेट है और अगर हम लोग सपोज़ कर लें कि ये अभी इक्विलिब्रियम कंडीशन है, it is in equilibrium, इसका मतलब क्या है, number of H two O molecules leaving the surface must be equal to the number of molecules coming back to the surface. मतलब जितने भी मॉलिक्यूल्स, वाटर मॉलिक्यूल्स इसमें से निकल रहे हैं बाहर की तरफ, उतने ही मॉलिक्यूल्स बाहर से आ रहे हैं। इक्विलिब्रियम का मतलब ये है। तो अगर ये इक्विलिब्रियम में होता क्लाउड ड्रॉपलेट तो इसका साइज़ जो होता वो कभी चेंज ना होता, लेकिन इसने बोल के रखा है is not in equilibrium. इसका मतलब क्या है, अगर इनकमिंग वाटर मॉलिक्यूल्स, अगर ये वाले इनकमिंग वाटर मॉलिक्यूल्स इंक्रीज़ हो जाएं तो इसका साइज़ ऑब्वियस है कि ये बढ़ने लगेगा, और अगर ये कहीं आउटगोइंग मॉलिक्यूल्स इंक्रीज हो जाए तो इसका साइज़ जो होगा वो डिक्रीज़ होने लगेगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ मेंशन नहीं, सिर्फ ये लिखा हुआ है is not in equilibrium, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो both B and C, increase और डिक्रीज दोनों ही हो सकते हैं। Question number six, which of the following nuclei allow water vapour to deposit as ice directly are called? Options are deposition nuclei, freezing nuclei, contact nuclei and cloud condensation nuclei. इसमें क्या बोल रहा है, ऐसे न्यूक्लियाई जो कि डायरेक्टली वाटर वेपर से आइस में डायरेक्टली कन्वर्ट कर देते हैं, इन न्यूक्लियाई को हम लोग बोलते हैं डिपोजिशन न्यूक्लियाई। इसको आप डिपोजिशन प्रोसेस से याद रखते हैं, रख सकते हैं। डिपोजिशन प्रोसेस क्या होता है? डिपोजिशन प्रोसेस वो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू वाटर जो होता है, वाटर वेपर जो होता है वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है आइस में, इसको हम लोग बोलते हैं डिपोजिशन प्रोसेस। और ऐसे न्यूक्लियाई जो इस प्रोसेस को हेल्प करते हैं उनको हम लोग बोलते हैं डिपोजिशन न्यूक्लियाई। यहाँ पे फ्रीजिंग न्यूक्लियाई, फ्रीजिंग न्यूक्लियाई क्या होता है? फ्रीजिंग न्यूक्लियाई ये होता है कि इसमें free super cooled liquid droplet जो होती हैं वो न्यूक्लियाई के ऊपर डिपॉजिट होती हैं वाटर ड्रॉपलेट्स, और फिर वो आइस में कन्वर्ट होती हैं। इनको हम लोग बोलते हैं फ्रीजिंग न्यूक्लियाई। कॉन्टैक्ट न्यूक्लियाई में क्या होता है? कॉन्टैक्ट न्यूक्लियाई में ये न्यूक्लियाई जो होते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स के अंदर पहले इमर्स हो जाते हैं, फिर उसके बाद में फ्रीजिंग स्टार्ट होती है। इसमें सुपर कूल्ड लिक्विड होता है, इसमें लिक्विड फ्रीजिंग जो होती है वो डिपॉजिट होने के बाद, वाटर मॉलिक्यूल्स डिपॉजिट होने के बाद में उसमें फ्रीजिंग स्टार्ट होती है, उसको हम लोग बोलते हैं contact nuclei. Cloud condensation nuclei आप लोगों को पता है, पहले ही बता चुका हूँ। इन, ऐसे न्यूक्लियाई इनका साइज़ जो होता है वो पॉइंट, पॉइंट टू माइक्रोमीटर से छोटे होते हैं, और इनका काम क्या होता है, ये सिर्फ और सिर्फ क्लाउड ड्रॉपलेट्स को फॉर्म होने में और क्लाउड को फॉर्म होने में, कंडेंस होने में ये न्यूक्लियाई हेल्प करते हैं। Question number seven, choose the correct option. यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, उसके बेसिस पे नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, उन चारों में से करेक्ट ऑप्शन हम लोगों को चूज़ करना है। सबसे पहले statement number one, merging of cloud droplet is called coalescence, and statement number two, updraft are responsible for droplets growth. तो यहाँ पे हम लोग जो भी क्लाउड ड्रॉपलेट्स हैं उनकी ग्रोथ के दो प्रोसेसेस होते हैं, दो प्रोसेसेस हैं। एक है कोलिजन्स, Collision-coalescence process, दूसरा है हमारा Bergeron प्रोसेस। तो सबसे पहले हम लोग Collision-coalescence process को समझ लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने इमेज लगा के रखी है, उसको देख लेते हैं। हम्म, ये वाली इमेज जो है ये है Collision-coalescence process के लिए। इसमें क्या होता है कि ये हमारे क्लाउड के अंदर सारे के सारे जितने भी क्लाउड ड्रॉपलेट्स हैं उनका साइज़ सेम तो होगा ही नहीं। कुछ ड्रॉपलेट्स जो होती हैं वो बड़ी होती हैं, कुछ जो होती हैं क्लाउड ड्रॉपलेट्स वो छोटी होती हैं। तो होता इनमें ये है कि जो बड़े वाले होते हैं, बड़े क्लाउड ड्रॉपलेट्स होती हैं, उनकी वेलोसिटी जो होती है वो ज़्यादा होती है। ये मैं पहले ही बता चुका हूँ आप लोगों को। जब इनकी वेलोसिटी ज़्यादा है, इनकी वेलोसिटी कम है, तो ये ऑब्वियस है ये जा कर के किसी ना किसी स्मॉल, अ, क्लाउड ड्रॉपलेट से जा कर के कोलाइड कर ही जाएंगे। जैसे कि इस वाली इमेज में देखिए, ये लार्ज ड्रॉपलेट जो था क्लाउड ड्रॉपलेट, वो स्मॉल क्लाउड ड्रॉपलेट से जाके कोलाइड कर गया। जब भी को-, कोलिजन होता है तो कोलिजन में सारे ही कोलिजन ये गारंटी नहीं करते हैं कि दोनों ही मॉलिक्यूल, सॉरी, दोनों ही ड्रॉपलेट जो होंगी वो आपस में मर्ज हो जाएंगे, लेकिन मोस्ट ऑफ the cases में क्या होता है कि ये दोनों ही जो ड्रॉपलेट्स होती हैं वो मर्ज हो जाती हैं। और इसका साइज़ देखिए यहाँ पे वो इंक्रीज़ हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे साइज़ इसका, इस ड्रॉपलेट का इंक्रीज़ हो गया। इस तरीके से ये कोलिजन कर करके इसका जो साइज़ होता है वो इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये पहला प्रोसेस था Collision-coalescence process. अब ये जो प्रोसेस है Collision-coalescence process, ये बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। इसका फर्स्ट फैक्टर जो है वो है अपड्राफ्ट। अपड्राफ्ट क्या होती है कि सपोज़ यहाँ पे अभी हमारा अपड्राफ्ट की कंडीशन है। अपड्राफ्ट में क्या होगा कि ये जो हमारे लार्जर मॉलिक्यूल्स हैं वो लेस वेलोसिटी के साथ ऊपर जा रहे होंगे और ये जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहे होंगे। तो यहाँ पे कोलिजन होने की, ए, कंडीशन, सॉरी, कोलिजन होने के जो चांसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं। तो जितने ज़्यादा कोलिजन होंगे उतने ही ज़्यादा इनका साइज़ जो होगा वो इंक्रीज़ करेगा, और जितना ज़्यादा इनका साइज़ इंक्रीज़ करेगा उतनी ही जल्दी ये, ए, इनका साइज़ जब बड़ा होके लगभग 2000 माइक्रोमीटर से ज़्यादा का हो जाएगा, वैसे हम लोग इनको रेन ड्रॉप कॉल करेंगे और तुरंत ही ये अर्थ की तरफ फॉल करने लगेंगे। तो एक फैक्टर हो गया हमारा अपड्राफ्ट का। दूसरा एक पॉजिटिव फैक्टर कौन सा है? दूसरा एक पॉजिटिव फैक्टर है कि क्लाउड थिकनेस। जितनी ज़्यादा क्लाउड की थिकनेस होगी उतना ही इनमें कोलिजन होने के चांसेस जो होंगे वो बढ़ जाएंगे। तीसरा एक पॉजिटिव फैक्टर क्या है? तीसरा प्रोसेस है हमारे पास साइज़। इनका साइज़ जितना ज़्यादा वेरिएबल साइज़ होगा क्लाउड में इन क्लाउड ड्रॉपलेट्स का, उतना ही ज़्यादा कोलिजन होने के चांसेस जो होंगे वो इंक्रीज हो जाएंगे। मतलब हम लोग को वेरिंग साइजेस चाहिए इसके लिए पॉजिटिव फैक्टर। और चौथा क्या है, कितना ज़्यादा ये टाइम स्पेंड कर रहे हैं, कितना ज़्यादा ये क्लाउड ड्रॉपलेट्स क्लाउड के अंदर टाइम स्पेंड कर रहे हैं। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि हम लोग रोड पे जितना ज़्यादा टाइम बिताएंगे और हम लोग रोड पे जितना ज़्यादा ट्रैवल करेंगे उतना ही ज़्यादा हम लोग का एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। वैसे ही ये ड्रॉपलेट्स जितना ज़्यादा क्लाउड, मतलब जितना ज़्यादा ये लोग क्लाउड में अपना टाइम स्पेंड करेंगे उतना ही ज़्यादा इनके बीच में कोलिजन होने के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे और इनका साइज़ बढ़ जाने के केसेस बढ़ जाएंगे। एक और चीज़ मैं बताना भूल गया कि जब भी ऐसी कंडीशन हो कि दो लार्ज दो लार्ज ड्रॉपलेट्स आपस में कोलाइड करते हैं, तो लार्ज ड्रॉपलेट जब भी कोलाइड करेंगे तो उनमें कोलेसेंस होने का प्रोसेस जो होता है वो कम हो जाता है। दो लार्ज ड्रॉपलेट्स आपस में कोलाइड करके एक बड़ा लार्ज ड्रॉपलेट फॉर्म करते हैं और उसके अंदर ऑसिलेशंस होने लगते हैं। और इन ऑसिलेशंस की वजह से क्या होता है, ये जो बहुत बड़ा लार्ज ड्रॉपलेट है वो फर्दर छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, सब डिवाइड हो जाता है, फिर से टूट जाता है। अब इस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं हम लोग जल्दी से। हम्म, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसके हिसाब से अब जितना प्रोसेस मैंने बताया उसके हिसाब से आप देख लेते हैं। Merging of cloud droplet is called coalescence. हाँ, जो भी मर्जिंग का प्रोसेस है क्लाउड ड्रॉपलेट उसको हम लोग कोलेसेंस के नाम से जानते हैं। Statement, statement number one true है। Statement number true, two, updrafts are responsible for droplets growth. हाँ, ये भी एकदम सही है क्योंकि अपड्राफ्ट जो है वो हमारी पॉजिटिव फैक्टर है, वो हमारे ड्रॉपलेट्स की ग्रोथ को इंक्रीज करते हैं। इसका मतलब इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, both one and two are correct. Question number eight, in warm clouds precipitation forms by dash. Options are collision and coalescence process, Bergeron process, both A and B, neither A nor B. तो इसके राइट आंसर क्या हो जाएगा, collision coalescence process. Warm clouds जो होते हैं उनमें Collision-Coalescence process रिस्पॉन्सिबल होता है, और जो जितने भी हमारे, हमारे कोल्ड क्लाउड्स होते हैं उनमें Bergeron प्रोसेस जो होता है वो हो रहा होता है। इसको आप अभी ऐसे ही लर्न कर लीजिए, इसका रीज़न मैं अभी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। Question number nine, in Bergeron process there are three statements again and you have to choose correct option. In statement number one, cold clouds are not needed. Statement number two, saturation vapor pressure above water drop is greater than saturation vapor pressure above ice. Statement number three, ice crystals grow larger. तो सबसे पहले हम लोग Bergeron प्रोसेस समझ लेते हैं। Bergeron प्रोसेस समझने के लिए इमेज देख लेते हैं। ये है इमेज, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। हम्म, सॉरी, हम्म, Bergeron प्रोसेस में हम लोग सपोज करते हैं कि अभी हम लोग क्लाउड, कोल्ड क्लाउड के अंदर है। कोल्ड क्लाउड में ही ये प्रोसेस जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। तो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड क्लाउड जो होता है उसमें हम लोगों को कुछ आइस क्रिस्टल्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये यहाँ पे एक हमारे पास आइस क्रिस्टल है और कुछ हमारे पास वाटर ड्रॉपलेट्स भी होंगे, क्लाउड ड्रॉपलेट्स वाटर के फॉर्म में। तो अभी देखिए यहाँ पे एक ये आइस क्रिस्टल और ये है हमारा वाटर ड्रॉपलेट, दोनों ही अभी इक्विलिब्रियम कंडीशन में। इक्विलिब्रियम कंडीशन मतलब इनमें से जितने वाटर मॉलिक्यूल्स निकल रहे हैं उतने ही वाटर मॉलिक्यूल्स इनकी सरफेस पे आ रहे हैं। अगेन यहाँ पे इमेज में देखिए कि ये जो हमारे पास क्लाउड ड्रॉपलेट है इसके पास में वाटर, अ, मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और जो आइस क्रिस्टल है इसके पास में वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बहुत कम है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि सॉलिड फॉर्म में, सॉलिड में हम लोग ऐसा जानते हैं कि इसके अंदर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस यहाँ बहुत ज़्यादा हैं, यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो हैं वो बहुत कम है। इसकी वजह से यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स ज़्यादा हैं इसके पास में। एक तो रीज़न ये है। दूसरा रीज़न इसका क्या है? दूसरा रीज़न ये है कि इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि दूसरा रीज़न ये है कि आप लोग जानते हैं कि सॉलिड से कोई भी अगर वाटर का मॉलिक्यूल निकलना है, आइस से कोई वाटर मॉलिक्यूल निकलना है, तो उसको एक्स्ट्रा एनर्जी की भी ज़रूरत है। कौन सी एनर्जी? वो होती है लेटेंट एनर्जी, इसको लेटेंट हीट की ज़रूरत है। तो अब देखिए जैसे कि ये लिक्विड वाला जो ड्रॉप है इसके पास में बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स हमको देखने को मिल रहे हैं, तो इसकी वजह से हम लोग ये डायरेक्टली यहाँ से ये बोल सकते हैं कि इसके पास जो सैचुरेशन वेपर प्रेशर है, किसके पास, ये वाटर, अ, ड्रॉपलेट के पास में, वो ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू स्नो और आइस, आइस क्रिस्टल। तो इसके पास में vapour pressure, saturation vapour pressure बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि इसके पास आसपास में हम लोग को मॉलिक्यूल्स ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं इसलिए, और यहाँ पे मॉलिक्यूल्स कम, इसलिए इसका सैचुरेशन वेपर प्रेशर जो है वो कम है। तो हम लोग ने फिज़िक्स में और climatology में दोनों ही जगह पढ़ के रखा है कि चीज़ें जो होती हैं वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करने लगती हैं। इसका मतलब यहाँ पे एक इसको प्रेशर ग्रेडियंट मिल गया है, इसकी वजह से यहाँ के ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं छोटे-छोटे, ये बहुत तेज़ी से जाएँगे स्नो की तरफ और स्नो के ऊपर डिपॉजिट हो जाएँगे, और इस तरीके से इस स्नो का साइज़ जो होगा वो इंक्रीज़ होने लगेगा। आइस क्रिस्टल का ये देखिए साइज़ जो है वो इंक्रीज़ होने लगा। तो ये प्रोसेस कहलाता है हमारा Bergeron प्रोसेस, और इसी को हम लोग Bergeron प्रोसेस को ही एक और नाम से जानते हैं। एक और इसका नाम क्या है, आइस क्रिस्टल प्रोसेस भी इसी का नाम है, आइस क्रिस्टल प्रोसेस। अब वापस से हम लोग अपना एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं।
ये रहा क्वेश्चन। इसमें सबसे पहला स्टेटमेंट था कि cold clouded clouds are not needed. नहीं, ये तो गलत हो गया तुरंत ही। क्यों? क्योंकि ये सबसे पहली कंडीशन मैंने बताई थी कि इसमें हम लोग को कोल्ड क्लाउड्स की ज़रूरत होती है। अगर कोल्ड क्लाउड्स नहीं होंगे तो उसमें हम लोगों को स्नो क्रिस्टल मिलेंगे ही नहीं। दूसरा, saturation vapour pressure above water drop is greater than saturation vapour pressure above ice. ये तो बिल्कुल मैंने एकदम यही बताया, तो सेकंड वाला स्टेटमेंट राइट हो जाएगा। Statement number three, ice crystals grow larger. हाँ, आइस क्रिस्टल हमने देखे लास्ट में बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ होने लगे थे, उनका साइज़ जो था वो बहुत तेज़ी से एक्सपेंड हो रहा था, बढ़ रहा था। तो इसके हेल्प से हमारा ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा कि statement two and three are correct. Question number ten, which of the following compound is और are used for cloud seeding? Silver iodide, lead iodide, copper sulphide. सबसे पहले क्लाउड सीडिंग क्या होता है? क्लाउड सीडिंग वो प्रोसेस है जिसके थ्रू हम लोग आर्टिफिशियली तरीके से क्लाउड्स को कुछ कंडेंसेशन न्यूक्लियाई प्रोवाइड कर देते हैं, जिसकी वजह से क्लाउड्स कंडेंस होके और वो आर्टिफिशियली तरीके से हम लोग रेन उनके थ्रू करवा लेते हैं। तो हम लोग ने बचपन से पढ़ के रखा है कि जो सुपर कूल्ड सिल्वर आयोडाइड होता है उसको हम लोग क्लाउड सीडिंग के लिए यूज़ करते हैं। बाकी तो आप लोगों को लग रहा है वो यूज़ होते ही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज की तारीख में silver iodide, lead iodide, copper sulphide ये तीनों ही यूज़ करे जा रहे हैं क्लाउड सीडिंग या फिर आर्टिफिशियल रेन के लिए, और इसके हिसाब से इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट होगा। सुपर कूल्ड सिल्वर आयोडाइड क्यों मोस्ट ऑफ द केसेस में यूज़ करते हैं? सुपर कूल्ड क्यों यूज़ करते हैं? सुपर कूलनेस की वजह से क्या होता है कि उस जो भी क्लाउड है या फिर आउट आसपास का जो भी इन्वायरमेंट है वहाँ की रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होगी वो राइज कर जाएगी। जैसे कि आप लोग ने climatology में पढ़ के रखा होगा कि अगर कोई भी एयर पार्सल है उसका टेम्परेचर हम लोग कम कर दें तो उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होती है वो इंक्रीज़ हो जाती है। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हंड्रेड परसेंट के अराउंड पहुंचाने के लिए सुपर कूल्ड यूज़ करते हैं, और सिल्वर आयोडाइड इसलिए पहुँच यूज़ करते हैं क्योंकि ये कंडेंसेशन न्यूक्लियाई की तरह एक्ट करता है। इसमें तुरंत ही सारे क्लाउड ड्रॉपलेट जो होंगी वो कंडेंस हो जाएंगी। सो थैंक्स, और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो वो आप कमेंट सेक्शन में अपलोड कर दीजिएगा।